Hello friends, welcome to my channel PK commerce study. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए बीकॉम एमकॉम का इनकम टैक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख ही लिए हैं कि टेन ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आई हूँ जो कि मोस्टली रिपीट करता है आप लोगों के एग्जाम में। यानी कि फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चंस लेकर आई हूँ जो कि आप लोगों को डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है, हेल्पफुल होने वाला है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किए तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक जरूर कर ले, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं कि टॉप टेन ऐसे कौन-कौन से थ्योरी क्वेश्चंस हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कृषि आय से आप क्या समझते हैं, इसके प्रकार क्या है, ऐसी दस आय बताइए जो भूमि से संबंधित है लेकिन कृषि आय नहीं है। यानी कि फ्रेंड्स, आप लोगों को ये बतलाना है कि कृषि आय यानी कि एग्रीकल्चर इनकम क्या होता है, इसके कितने टाइप होते हैं, ऐसे कौन दस आय है, यानी कि ऐसे कौन से दस इनकम हैं जो कि भूमि से रिलेटेड है लेकिन वो एग्रीकल्चर इनकम में शामिल नहीं किया जाता है। तो ये आप लोगों को बतलाना है फ्रेंड्स। ये क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बार आए हुए हैं, तो आप लोग ये सभी क्वेश्चंस को नोट डाउन कर लीजिएगा फ्रेंड्स केयरफुली, क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के आने वाले एग्जाम में देखने को डायरेक्ट मिलेगा फ्रेंड्स। तो ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है, आयकर क्या है, यानी कि आयकर यानी कि इनकम टैक्स क्या है। भारत में आयकर के इतिहास का वर्णन कीजिए, आयकर लगाने की विधि क्या है। तो ये सभी आप लोगों को एक्सप्लेन करके अच्छे से बतलाना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस जितने हैं वे सभी कभी ना कभी पूछा गया है और मोस्टली यही सब क्वेश्चंस इनकम टैक्स में उठा के दे देता है एग्जामिनर। तो आप लोगों के लिए भी ये सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है आप लोगों का फ्रेंड्स, आयकर, आयकर के करदाताओं का निवास स्थान किस प्रकार से निर्धारित किया जाता है, इसकी श्रेणियों की व्याख्या करें। यानी कि जो इनकम टैक्स में करदाता के द्वारा निवास स्थान के आधार पे टैक्स लगाया जाता है तो वो किस बेस पे होगा, रेसिडेंटल, नॉन रेसिडेंटल। तो ये सभी आप लोग अच्छे से एक्सप्लेन करके बताइएगा ताकि आप लोगों को पूरा फुल मार्क्स मिल सके फ्रेंड्स। थ्योरी ऐसा क्वेश्चंस होता है फ्रेंड्स जो कि आप लोगों को एग्जाम में मार्क्स दिलाने में हेल्प करता है। अगर आप लोगों को प्रैक्टिकल क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं तो आप ये थ्योरी क्वेश्चंस से अपना नंबर को इंक्रीज कर सकते हैं फ्रेंड्स। थ्योरी आप लोगों के एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, तो ये सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चंस आता है फोर नंबर में, ऐसी पंद्रह आय की मदों को समझाए जो कुल आय में शामिल नहीं की जाती है। यानी कि आप लोगों को कुछ मतलब फिफ्टीन ऐसे इनकम बताने हैं जो कि टोटल इनकम में शामिल नहीं किया जाता है। तो अगर आप लोग कमेंट्स कीजिएगा इस वीडियो के नीचे, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और अगर आप लोग को इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर चाहिए, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बोलिएगा, मैं ये सभी के आंसर भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है आप लोगों का, भत्ते से आप क्या समझते हैं, यानी अलाउंस क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं। कर मुक्त हुआ कर योग्य भत्तों को समझाएं, यानी कि एग्जेम्प्ट एंड यानी कि टैक्सेबल और टैक्स फ्री अलाउंस क्या होते हैं, ये सभी आप लोगों को एक्सप्लेन करके बतलाना है। सिक्स नंबर क्वेश्चन में आता है अनुलाभ का क्या अर्थ है, कर मुक्त अनुलाभ के पांच उदाहरण दे। तो ये सभी क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार रिपीट किया हुआ है, हर बार इनकम टैक्स में ये सभी क्वेश्चंस देखने को मिल ही जाता है। ये सभी ऐसे क्वेश्चंस है, कुछ ना कुछ तीन चार क्वेश्चंस आप लोगों को हर बार एग्जाम में यहाँ से देखने को मिल जाएंगे फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है आता है कि वार्षिक मूल्य की परिभाषा दीजिए तथा मकान संपत्ति की आय निर्धारित करने के लिए वार्षिक मूल्य में से घटाई जाने वाली स्वीकृति कटौतियों का वर्णन करें। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स आप लोगों का, व्यापार व पेशे शीर्षक की कर योग्य आय की गणना करने में कौन कौन सी व्यय स्वीकृत की जाती है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार देखने को मिला है, तो आप लोग भी ये क्वेश्चन के आंसर कर लीजिएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है नाइन, पूंजी लाभ से आप क्या समझते हैं, यानी कि प्रॉफिट गेन से आप क्या समझते हैं, इसके कितने प्रकार है, ये पूरा डीप में आप लोग को एक्सप्लेन करके बताना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट नंबर आता है और आखिरी यानी कि टेन नंबर, ये क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अन्य साधनों से आय शीर्षक में कौन सी आय जोड़ी जाती है तथा इस शीर्षक की कौन सी स्वीकृति कटौती है, तो ये सभी आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताना है फ्रेंड्स। तो उम्मीद है ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा, आप लोगों के एग्जाम में हेल्प मिलेगा फ्रेंड्स। ज़रूर आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बोलिएगा फ्रेंड्स, अगर आप लोग के किसी क्वेश्चंस के आंसर में कोई डाउट है और आंसर चाहिए तो मैं पूरे एक्सप्लेन करके बतला दूंगी आप लोगों को। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.